सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vivo के नए अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सबको मालूम है कि vivo की V series और S series काफ़ी पॉपुलर है और काफ़ी कमाल के फ्लैगशिप स्मार्टफोन इन सीरीज के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। अब vivo दोस्तों अपनी vivo S12 series को लेके आने वाला है, जिसके अंदर दो स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिलने वाले हैं, जिसमें पहला स्मार्टफोन रहेगा vivo S12 और दूसरा दोस्तों इसी का प्रो वेरिएंट होने वाला है। इन दोनों स्मार्टफोन्स की दोस्तों Official Launch date सामने आ चुकी है, साथ ही दोस्तों जो ऑफिशियल डिजाइन है वो भी निकल कर आ चुका है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे vivo S12 smartphone के सभी स्पेक्स की, इसके डिजाइन की। इसके साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि इस फोन की प्राइस क्या रह सकती है और ये स्मार्टफोन इंडिया में कब तक हमें देखने को मिल सकता है। तो स्वागत आप सबका Tech Roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहें। सो, दोस्तों vivo S12 smartphone की अगर हम बात करते हैं तो फ़ोन के सभी स्पेक्स रिवील हो चुके हैं। इसके साथ ही दोस्तों फ़ोन की जो डिज़ाइन है वो भी कंफर्म हो चुकी है। तो जल्दी से बात करते हैं फ़ोन की सभी स्पेक्स की और देखते हैं कि कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहने वाला है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों अगर बात करते हैं फ़ोन की डिज़ाइन की, तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन का डिज़ाइन दोस्तों यहाँ पर काफ़ी हटके रखा गया है और काफ़ी स्टाइलिश दोस्तों फ़ोन का डिज़ाइन यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। और अगर फ्रंट साइड की बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बड़ी डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है जो कि डुअल सेल्फी कैमरे के साथ में आपको दी गई है। तो काफ़ी कमाल का डिज़ाइन दोस्तों फ़ोन का रहने वाला है, साथ ही बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी कमाल की यहाँ पर रखी गई है। अगर डिज़ाइन के बाद दोस्तों बात करते हैं फ़ोन की डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको 6.44 इंचेस की एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि एमोलेड पैनल के साथ में आने वाली है। साथ ही फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन यहाँ पर आपको दिया जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों फोन की डिस्प्ले में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा। तो काफ़ी कमाल की दोस्तों ब्राइटनेस और काफ़ी अच्छे कलर्स वगैरह यहाँ पर आपको डिस्प्ले में मिल जाएंगे। तो फोन की डिस्प्ले दोस्तों काफ़ी कमाल की रहने वाली है और काफ़ी अच्छा दोस्तों यहाँ पर आप व्यू एक्सपीरियंस भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों बात करते हैं फ़ोन की परफॉर्मेंस की, तो ऐसे लीक्स निकल कर आए हैं कि यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 1200 चिपसेट देखने को मिलेगा। इसके साथ ही गाइस ऐसे भी लीक्स हैं कि यहाँ पर आपको डायमेंसिटी 1100 प्रोसेसर भी देखने को मिल सकता है। अभी फिलहाल दोस्तों ये तो कंफर्म नहीं है कि दोनों में से कौन सा प्रोसेसर यहाँ पर आपको दिया जाएगा, लेकिन दोनों ही प्रोसेसर दोस्तों काफ़ी कमाल के हैं। तो स्पीड वगैरह दोस्तों काफ़ी कमाल की यहाँ पर आपको मिलेगी। इसके साथ ही दोस्तों गेमिंग वगैरह भी काफ़ी अच्छी आप यहाँ पर कर पाएंगे। इसके साथ ही गाइस यहाँ पर आपको एट जी बी रैम देखने को मिलेगी, साथ ही गाइस two fifty six G B तक की स्टोरेज यहाँ पर आपको दी जाएगी। तो परफॉर्मेंस वाइज दोस्तों काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन ये रहने वाला है। अगर परफॉर्मेंस के बाद दोस्तों बात करते हैं फ़ोन के कैमरा सेटअप की, तो यहाँ पर दोस्तों आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया जाएगा, जिसका मेन सेंसर रहेगा दोस्तों 108 मेगापिक्सल का। इसके साथ ही दोस्तों 8 मेगापिक्सल का wide angle lens and 2 megapixel का यहाँ पर आपको एक मैक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा।
इसके अलावा दोस्तों अगर बात करते हैं फ़ोन के फ्रंट कैमरे की, तो फ्रंट साइड में दोस्तों आपको ड्यूल सेल्फी कैमरा दिया जाएगा, जिसका मेन सेंसर रहेगा दोस्तों 44 मेगापिक्सल का। इसके साथ ही दोस्तों 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो काफ़ी कमाल की दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो कॉलिंग वगैरह कर सकते हैं, साथ ही सेल्फीज वगैरह भी काफ़ी कमाल की आप यहाँ पर ले पाएंगे। तो कैमरा वाइज दोस्तों काफ़ी कमाल का दोस्तों यहाँ पर कैमरा सेटअप आपको दिया गया है। इसके साथ ही यहाँ पर ये स्मार्टफोन सेल्फी लवर्स के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। अगर आपको भी सेल्फीज लेना पसंद है तो डेफिनेटली दोस्तों आप इस फोन का वेट कर सकते हैं। कैमरा सेटअप के बाद दोस्तों बात करते हैं फ़ोन की बैटरी की, तो यहाँ पर आपको 4200 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, जो कि 44 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो काफ़ी जल्दी ही दोस्तों स्मार्टफोन को आप चार्ज कर सकते हैं और काफ़ी बड़ी बैटरी है तो काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप भी दोस्तों यहाँ पर आपको मिलने वाला है। अब अगर बात करें दोस्तों फ़ोन की कुछ और डिटेल्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिलेगा। साथ ही गाइस 3.5 mm का ऑडियो जैक और यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट यहाँ पर आपको दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 पर वर्क करेगा, तो काफ़ी कमाल की दोस्तों स्पीड यहाँ पर आपको 5G connectivity के साथ में देखने को मिलेगी। अगर बात करते हैं दोस्तों फ़ोन की प्राइजिंग की, तो इस फ़ोन की प्राइजिंग रहने वाली है अप्रॉक्स 35,000 के आसपास। इसके साथ ही दोस्तों 22 दिसंबर को ये स्मार्टफोन चाइना के अंदर लॉन्च होने वाला है और इंडिया के अंदर भी दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको जनवरी या फरवरी के आसपास देखने को मिल सकता है। सो गाइस ये थी सारी इन्फॉर्मेशन Vivo S12 smartphone के बारे में। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट हो तो दोस्तों आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए good bye, have a nice day.